है दोस्तों, तो कैसे हो? हम बात करने वाले हैं how to read NCERT books effectively. कैसे आप NCERT books effectively पढ़ सकते हो, बात करेंगे आज की वीडियो में। तो पहली चीज़, NCERT books काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए या फिर आप आपके होम बोर्ड एग्जाम्स के लिए। और आगे आपको किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन करनी है, भले ही वो जेई हो, नीट हो या फिर यूपीएससी हो, NCERT आपके लिए बेस्ट बुक साबित होती हैं, तो आपको वो पढ़ना ज़रूरी होता है। और अगर आप बात करी जाए बोर्ड एग्जाम्स के लिए तो मोस्ट ऑफ द पेपर आपका NCERT से ही आता है। 60 टू 75% क्वेश्चन जो होते हैं डायरेक्ट NCERT से आते हैं। आप अगर वो क्वेश्चंस कर लोगे तो आपके आराम से 70-80% आ जाएंगे उस सिर्फ उस बुक की हेल्प से। बाकी उसका एक्स्ट्रा करना वो आप कितनी और ज़्यादा स्टडी करते हो डीपली उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो बात करते हैं कि NCERT को अच्छी तरीके से कैसे पढ़ सकते हैं। तो फिर बात करते हैं पहले पॉइंट के बारे में। तो फर्स्ट पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है वो है making notes while reading side by side. आपको रीड करते हुए नोट्स क्रिएट करने हैं। लाइक आप जब कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हैं तो आप उसको पढ़ते हुए समझते हुए एक ए फोर शीट पेपर लेंगे, उस पर वो चीज़ लिखते जाएंगे। अब आपको ध्यान ये देना है कि आप वो पूरी की पूरी डेफिनेशन या पूरा वो टॉपिक नहीं लिखेंगे। आपको जो समझ में आता है, जैसा आप उसको अंडरस्टैंड करते हैं ईजी वर्ड्स में आप उसको लिखेंगे। आपको पूरी बात नहीं लिखनी है, आपको उस बात को शॉर्ट में लिखना है। तो आप ये करेंगे। हो सकता है शुरू में आपको ये करना थोड़ा टफ पड़े, लेकिन प्रैक्टिस के साथ आप इस चीज़ को कर पाएंगे। बट आप शुरुआत तो कीजिए, आपको अपना वो चीज़ आती जाएगी। उसके बाद second thing, read chapter wise and topic wise. आपको चैप्टर वाइज और टॉपिक्स वाइज पढ़ना है। जैसे कि स्कूल में क्या होता है कि कुछ चैप्टर्स आते हैं हाफ ईयरली में, कुछ नहीं आते हैं, तो आप सोचते हो कि पहले ये चैप्टर कर लूँ, बाद में तो दूसरा चैप्टर करूँगा। ऐसा ना करें, आप चैप्टर वाइज पढ़ते हुए जाएँ, टॉपिक वाइज पढ़ते हुए जाएँ, क्योंकि वो पूरा एक पैटर्न के अकॉर्डिंग बना रखा होता है। अगर आप एक टॉपिक पहले पढ़ेंगे तो दूसरा टॉपिक उससे कनेक्टेड होता है। तो आप कोशिश करें कि NCERT को एक सीरीज़ वाइज पढ़ते हुए चले, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। उसके बाद read your text book more than once and your notes too. आपको अपनी टेक्स्ट बुक को बार बार पढ़ना है और जब जब आप उसको पढ़ो तो आप उससे नोट्स क्रिएट करते जाएं, क्योंकि आप जब एक बार नोट्स क्रिएट करेंगे, कुछ भी आप उसमें नोट करेंगे तो आप कुछ ना कुछ उसमें मिस्टेक्स करेंगे, कुछ कुछ ना कुछ समझने में आप गलती करेंगे। लेकिन आपको क्या करना है, आप जब जब NCERT बुक को पढ़ो तब तब साथ में अपने एक ए फोर शीट पेपर लेके रखो और उसमें वो बात इन अ शॉर्ट वे लिख दो जैसे आपको समझ में आती है, ताकि आप उसको और बेटर अंडरस्टैंड कर पाओ। अब ऐसा आप बार बार करोगे तो आपकी एक राइटिंग प्रैक्टिस हो जाएगी, और जो कि बहुत अच्छी बात है आपके लिए, क्योंकि लिखने से आपको अच्छा याद होता है, ये आप ध्यान रखिए। तो आप जितना लिखेंगे आपको वो उतना अच्छा समझ में आएगा, और ऐसा करते करते बार बार आपको प्रैक्टिस भी हो जाएगी कि आपको कैसे कोई भी बुक को रीड करना है और आप अच्छे से उसको कर भी पाओगे।
एंड आप अपने नोट्स को इम्प्रूव कर पाओगे। आप बाद में उसको कंपैरिजन करोगे अपने प्रीवियस नोट्स से, अपने न्यू नोट्स से, तो आपको वो इम्प्रूवमेंट दिखेगी। उसके बाद हम बात करते हैं फोर पॉइंट की, read key chapters and key points. आपको की चैप्टर्स और की पॉइंट्स ज़रूर पढ़ने हैं। ऐसे चैप्टर्स जो काफ़ी वेटेज रखते हैं और काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड होते हैं दूसरे टॉपिक से, दूसरे चैप्टर्स से, तो उनको ज़रूर पढ़ना है। अब वो कौन से चैप्टर्स हैं वो सब्जेक्ट सब्जेक्ट डिपेंड करते हैं। आप स्कूल में अपने टीचर से पूछ सकते हो या फिर आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हो, आपको सब मिल जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं फिफ्थ पॉइंट की, that is always read the introduction and final summary of the chapters. आप जब भी कोई बुक पढ़ें तो उसकी समरी, उसका इंट्रोडक्शन ज़रूर पढ़ें, क्योंकि उसके इंट्रोडक्शन में ये साफ-साफ होता है कि चैप्टर किसके बारे में है और क्या-क्या होने वाला है, तो आपको थोड़ा इंटरेस्ट डेवलप होता है, आपको मज़ा आता है पढ़ने में। एंड समरी भी ज़रूर पढ़ें, क्योंकि समरी पढ़ने से आपको पूरे उस चैप्टर का कंक्लूजन आपको मिल जाता है और आपने जो चीज़ें अपने नोट्स में मिस करी थी उसको भी आप उस समरी से निकाल पाते हैं। तो ज़रूर ऐसा करें कि आप इंट्रोडक्शन भी पढ़ें और समरी भी पढ़ें, ताकि आप उस चैप्टर को अच्छे से पढ़ पाएँ। Then six and final tip, that is go through exercises at the back of each chapter. Chapter के एंड में जो भी एक्सरसाइजेस होती हैं उसको ज़रूर करें। जो भी आपके एग्जाम्पल्स हैं उनको भी ज़रूर करें, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चंस वहीं से आते हैं एग्जाम में, तो उसको ज़रूर कर लेना, क्योंकि आपके क्वेश्चंस काफ़ी आने वाले हैं। कुछ क्वेश्चन काफ़ी टफ भी होंगे, कुछ काफ़ी ईजी आप कर भी लोगे बुक पढ़ने के बाद। तो जो आपको टफ लगे आप उसको अपने टीचर से पूछें या ऑनलाइन देखें, लेकिन उसको करें ज़रूर। उससे आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए और आपको आगे भी काफ़ी बेनिफिट करेगा वो आपके नीट या जेई मेंस के एग्ज़ाम में। तो इस तरीके से ज़रूर पढ़ाई करना और ईच एंड एवरी क्वेश्चन को आप अटेंड करना इसमें और उसको अपने एक कॉपी में, अपनी नोटबुक में नोट करते जाना। तो इस तरीके से अगर आप NCERT पढ़ोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आपको इसके बारे में और भी जानना है या फिर इस टॉपिक से रिलेटेड और भी वीडियोस चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो, ताकि मैं इस पर वीडियो बना पाऊँ। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.